हाई गाइज मैं हूरी मिडेर आप देख रहे हैं चैनल नैचल मसल अगर मैं आपको कहूँ के आप बिना बारकड की हुए अपनी फैट बर्न कर सकते हैं गर बैठे बैठे तो आपको कैसा लगेगा जी हाँ आपने सच सुना आज मैं आपको एक ऐसी तकनीके बारे में बताऊ प्रफॉर्म है एकसेस पोस्ट ऑक्सीजन कंसमपियशन इस तकनीव पर का भी स्टडी हुई है काफी साइस बेशटर टकनीग है जाधा तर जो are certified fitness trainer हैं उसकी study में इसको पड़ाया जाता है मैं इसका कोर्ष कर रहा हूं도 Certified Trainer का सो कल पर सो मेरी कलास से थी उसमें इसका उन्होंने जिकर किया था तो मैंने सोचा कि आपको बताना मेरे लिए जरूरी होगा क्योंकि बहुत ही benefit है इस technique के गाइज तो चलिए मैं आपको बताता हूँ जे कैसे काम करती है कैसे इसे जूज करना है हमने इस technique को post-barker में जूज करना है जब अपने जम लगा लिए अपनी बेटरेन खत्म कर लिए उसके बाद आपने तरंत बाद fast कोई ऐसी cardio exercise करना है जिससे आपकी heart rate है जहां आपकी सास फूल जाए simple bassa में मैं कहना चाहता हूँ कि आपकी सास सास ना रले ऐसी exercise चाहे वो तेज दाड़ना हो गया चाहे वो jumping group होगे fast कोई भी exercise जिससे आपकी जो body बर्ने स्टेम में चली जाए इस technique को compare किया गया है इस technique का example दिया गया है जैसे एक car का engine होता है अगर हम असको बगाते हैं बहुत जल्दी गर्म हो जाता है उसके बाद उस engine को cool down होने में बहुत time लगता है दीरे दीरे बहुत cool होना शुरू होता है उसको काफी time लगता है उस engine को cool होने में बैसे ही बरकट के बाद हम अपनी body को burners step में ले जाते हैं यानि के काफी तेज कोई exercise करते हैं हमारी heart rate बढ़ जाती है हमारी साह तेज चलने लग जाते हैं तो बहाँ पर ये EPOC यानि के excessive post oxygen concentration वाली जो technique है वो काम करती है हमारी body एक burners step में चली जाती है तो जब हम बरकट finish करते हैं तो कार के engine की तरह हमारी body को cool down होने में बहुत time लगता है आपको लगता है कि आपने workout कर ली आपने cardio कर ली उतने time तक आपकी calorie burn हुई तो आप आप गर पर बैटे हो जा कोई दिन बर काम कर रहे हो तो आपको लगता है कि उसी time मेरी body ने calorie burn गई है जब आप इस तकनी को जूज करते हैं जानि कोई कोई fast movement करते हो बेटेन के बाद तो जो आपकी body है उस पर जे तकनी के लागू होती है तब आपकी body एक burn stay में चली जाती है तो बरकाट के बाद भी 3 गंटे, 5 गंटे, 6 गंटे आपकी body की calorie burn की speed है वो burnी रहती है आपकी body को जैसा मैंने बता जाता के car के engine को ठंडा होने में time लगता है तो आपकी body को भी उस situation में recover होने में time लगता है वो burning mood में आ जाती है इसी तकनी को EPOC कहते हैं तो आपकी body बाद में भी calorie burn करती रहती है इसका फैदा जही है कि आप जिम में जाते हो बरकट करने के आपकी fat loss हो आपकी calorie burn हो राइट अगर आप 5 मिन्ट जहां 10 मिन्ट इस technique को जूज करते हैं तो आपको इसका जेव एनिफिट होगा कि आप जिम में तो जो calorie burn करोगे ही करोगे लेकिन जिम के बाद भी आपका जो body है वो इस्तगनी के साथ आपकी body तीन जहां 4 गंटे calorie burn की speed में रहेगी तो ऐसे आप इस्तगनी को जूज करकर आपकी जो fat बना है वो आप जिम के बाहर भी कर सकते हैं स्मार्टली तरीक से जूज करना है चाहे दो मिनट चाहे ती मिनट चाहे पांच मिनट पूरी बरकट के बाद पूरी तेज प्रेंट लगानी है पूरी तेज अपनी body को एक burnis टीज में लेकर जाना है तांके आपकी सांस में सांस ना रहे जही था आज का मेरा टॉप का बीडियो बनाने का शोटी सी बीडियो है लेकन बहुत ज्यादा effective है बहुत बड़ा काम करेगी तो गैज मिलते हैं कोई ऐसी next effective बीडियो में अगर आपको वीडियो अच्छी लगी लाइक जरूर करिए और चैनला subscribe कीजिए बेल बटन पर जर बाइ बाइ